इस वीडियो के बाद अपनी जनरल टेस्ट की तैयारी डन समझना, जनरल टेस्ट की टेंशन इस वीडियो के बाद आप भूल जाओ बस। जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है, Topic-Wise MCQs मैं आपके लिए लेके आ गया हूं, एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट। आपको कोई मोटी मोटी किताब खरीदने की जरूरत नहीं है, कोई इन्वेस्टमेंट करने की जरूरत नहीं है, ये फ्री मटेरियल आपको हेल्प करेगा CUET की जनरल टेस्ट के अंदर ढाई सौ में से ढाई सौ लाने के लिए हेल्प करने वाला है। ये क्या हाल है आप सभी के? यूट्यूब के ऊपर पहली बार जनरल टेस्ट की मोस्ट कॉम्प्रिहेंसिव वीडियो मैं आपके पास लेके आया हूं। इस वीडियो का मेन पर्पस यार आपको जनरल टेस्ट के कुछ ऐसे रिसोर्सेज देना है जो शायद आपको पेड बैचेस में ना मिलते हो। आपको पता है जनरल टेस्ट का मोटा मोटा सिलेबस तीन सेक्शंस के अंदर डिवाइडेड होता है। पहला सेक्शन होता है Logical Reasoning, दूसरा सेक्शन होता है Numerical Ability जिसको क्वांटिटेटिव एबिलिटी भी बोलते हैं, और तीसरा सेक्शन होता है जनरल अवेयरनेस जिसको GK, Static GK, current affairs बोलते हैं। आज हम पार्ट वन Logical Reasoning के बारे में बात करने जा रहे हैं। आज हम रीजनिंग के मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज मैं आपके पास लेके आया हूं। ये chapter wise MCQs, topic wise MCQs आपको हेल्प करेंगे कि आपकी CUET की पूरी की पूरी तैयारी डन हो जाए। इसमें जो टॉप 50, टॉप 100 एमसीक्यूज अगर आप करके जाओगे, रिवाइज करके जाओगे, मोस्ट प्रोबेबली चांसेस हैं इनमें से ही कुछ एमसीक्यूज, बस फिगर चेंज हो जाएगी, पैटर्न ऑलमोस्ट सेम रहने वाला है। कुछ इस प्रकार के एमसीक्यूज आपको देखने को मिलेंगे आपके CUET के रियल एग्जाम में। इनमें से एमसीक्यूज कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के सोल्यूशंस आपको मिल जाएंगे। रीजनिंग का आपको सिलेबस मैं बता देता हूं, काफी ब्रॉड है, बट रीजनिंग के अंदर जितने चैप्टर्स पॉसिबल हो सकते थे उसका मैं पूरा पूरा आपके पास सिलेबस लेके आया हूं और ये बताने आया हूं आपको ये चैप्टर वाइज एमसीक्यूज काफी हेल्प करने वाले हैं। अब ये मोटी मोटी किताबें करने का समय नहीं है। आपको अगर टॉप हंड्रेड एमसीक्यूज दे दी जाए हर एक टॉपिक के, हर एक चैप्टर के, और वो आप रिवाइज करके चले जाओ, देखना मेजोरिटी पेपर आपका इन एमसीक्यूज से आ रहा होगा। फिगर चेंज हो जाती है, पैटर्न या सोल्यूशन उसका ऑलमोस्ट सेम रहता है, मेथड बिल्कुल सेम रहता है। तो आपके पास नहीं सिर्फ मैं क्वेश्चंस लेके आया हूं, उनका करेक्ट सोल्यूशन क्या है, क्या मेथड लग सकता है उन सोल्यूशन को निकालने में, वो भी इस वीडियो में आपको दिखेगा। बहुत इंटरेस्टिंग है, अपने फ्रेंड्स में वीडियो शेयर करना। देखो आपका तो फायदा हंड्रेड परसेंट होगा, आपने इस वीडियो को ओपन करा फायदा हंड्रेड परसेंट होने वाला है। अपने फ्रेंड्स में वीडियो शेयर करना उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो किसी पेड बैच को अफोर्ड नहीं कर सकते, जिन्होंने अभी अभी लास्ट के बीस पच्चीस दिन के अंदर CUET की तैयारी शुरू करी है और अब वो पूछते हैं क्या ये पॉसिबल है। मैं कहता हूं हाँ ये पॉसिबल है, बस ये सिलेबस कर जाओ रीजनिंग का। कमेंट करके मेरे को बताना यार, इससे पहले हमने इंग्लिश लैंग्वेज का आपके पास most important chapter wise topic wise MCQs लेके आया था मैं। आज मैं रीजनिंग के एमसीक्यूज लेके आया हूं, इसके बाद जनरल टेस्ट के क्वांट्स के एमसीक्यूज हम लेके आएंगे, करंट अफेयर्स के एमसीक्यूज लेके आएंगे, तब तक लेके आते जाएंगे जब तक आप थक ना जाओ कर करके। आप बताओ कमेंट करके क्या डोमेन्स के भी चाहिए, इंग्लिश लैंग्वेज कवर हो गया, जनरल टेस्ट आज मैं कवर कर रहा हूं, क्या आपको डोमेन्स के भी चाहिए, साइंस, कॉमर्स, ह्यूमैनिटीज, कौन से सब्जेक्ट की ज्यादा डिमांड है, कमेंट करके मेरे को जरूर बता देना। मैं पूरा कोशिश करूंगा, जान लगा दूंगा अपनी आपके लिए बेस्ट रिसोर्सेज निकालने के लिए, जिसमें आपका यार CUET 2023 के अंदर या CUET 2024 के अंदर आपकी हंड्रेड परसेंटाइल आ रही हो। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। पहले तो ओवरऑल सिलेबस समझते हैं, ओवरऑल सिलेबस है क्या। जनरल टेस्ट में ये रीजनिंग का सिलेबस है, एक बार लिख लो यार। इसके बाद मैं क्वांट्स और जीके की अलग से वीडियो आपके पास लेके आऊंगा, बट इस वीडियो के अंदर इन पर्टिकुलर हम बात करने वाले हैं केवल और केवल रीजनिंग की। मान के चलो आपके पास 60 क्वेश्चन है, पेपर पैटर्न समझते हैं पहले तो। 60 क्वेश्चन आएंगे जनरल टेस्ट के अंदर, जिसमें से आपको 50 एमसीक्यूज अटेम्प्ट करने हैं।
और इन 50 एमसीक्यूज के लिए पूरा का पूरा आपका 250 मार्क्स का पेपर होने वाला है। तो ये 60 मार्क्स, ये 60 जो क्वेश्चंस हैं, इन 60 क्वेश्चन में से हम एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं रीजनिंग के ऑलमोस्ट इसमें से 20 से 25 सवाल होंगे। हम मान के चल सकते हैं क्वांटिटेटिव एबिलिटी के ऑलमोस्ट यहाँ पे 20 सवाल होंगे, बाकी जितने भी 15 सवाल है वो आपके आ जाते हैं जीके के। तो ये जो 25 वाला एलिमेंट है, मैं आपको बता रहा हूं Logical Reasoning की हाईएस्ट वेटेज होती है जनरल टेस्ट के अंदर। इस वीडियो, ये वीडियो इसलिए इतनी इंपॉर्टेंट हो जाती है आपके लिए क्योंकि ये जो पूरा 1 से लेकर 16 चैप्टर तक सिलेबस है, ये सिलेबस एग्जैक्टली एनटीए ने कहीं मेंशन नहीं किया हुआ। मैं आपको बता रहा हूं ये 16 चैप्टर, ये 16 टॉपिक्स अगर आप कर जाओगे आपका काम डन है और करने की कोई जरूरत ही नहीं है। और इन 16 में से भी मैंने आपके लिए इतना काम आसान कर दिया, आपको कुछ नहीं करना। जो मैं आपके पास पीडीएफ लेके आया हूं, मान लो एनालॉजीज हैं, उसके 100 एमसीक्यूज मेरे कहने पे यार फोड़ सकते हो। जनरल टेस्ट की तैयारी आज से स्टार्ट करो, 10 दिन बाद से स्टार्ट करो, ये 100 एमसीक्यूज एनालॉजीज के कर जाना, मेजोरिटी सिलेबस आपका कवर हो जाएगा। क्लासिफिकेशन के अगेन 50 से 100 एमसीक्यूज मैं आपके पास लेके आया हूं, सीरीज के 50 से 100, हर एक टॉपिक के ऑलमोस्ट 50 से लेकर 100, कुछ में 75 है, कुछ में 100 है, कुछ में 120 भी है। ये 16 के 16 चैप्टर्स आपको काम आने वाले हैं, ये 16 के 16 चैप्टर्स आपको 100% करके जाने हैं। कोडिंग डिकोडिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, कोडिंग डिकोडिंग अल्फाबेट सीरीज और सीरीज, ये जो 3, 4 और 5 चैप्टर है, CUET 2023 की मैं बात करूं, सबसे मैक्सिमम वेटेज इन 3 चैप्टर्स में से आई थी, तो इनके ऊपर तो खास तौर से ध्यान देना। फिर आपके पास मैथमेटिकल ऑपरेशंस होते हैं जिनको अरिथमेटिक ऑपरेशंस भी बोलते हैं, ये भी रीजनिंग का पार्ट है। डायरेक्शन सेंस जिसमें direction north east west south, north east south west south east, ये सब पूछी जा रही है। फिर ब्लड रिलेशंस है, ये इसका चाचा या इसका मामा या इसका भतीजा है, नीज नेफ्यू, क्या रिलेशनशिप निकलेगा, ये है blood relations. Logical sequence of words, sequence आपको बताना होता है कि भाई डिक्शनरी के अकॉर्डिंग इनकी क्या सीरीज बैठेगी। अल्फाबेटिकल ऑर्डर को अगर हम रिवर्स कर देंगे तो कैसे आपको लॉजिकल सीक्वेंस बनानी है वर्ड्स की, इसके मैं बढ़िया क्वेश्चन लेके आया हूं आपके पास। इंसर्टिंग द मिसिंग कैरेक्टर, इसमें ना आपको सीरीज या कोडिंग डिकोडिंग या फिगर्स के क्वेश्चन मिलते हैं जिसमें आपके पास फिगर दे रखी होती है और आपको पैटर्न रिकॉग्नाइज करके कैरेक्टर डालना होता है। रैंकिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, लिख लो यार यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं लिख देता हूं रैंकिंग। सिटिंग अरेंजमेंट के क्वेश्चंस काफी इंपॉर्टेंट है, लीनियर सर्कुलर अरेंजमेंट, ये दोनों टॉपिक्स आपको करके जाने हैं जिसमें क्यू में बच्चे बैठे हैं, they are facing towards the centre, they are facing away from the centres, ये Logical Reasoning के अंदर जो सिटिंग अरेंजमेंट का पार्ट है उसके अंदर क्वेश्चंस आ रहे होंगे। Puzzle test general miscellaneous questions होते हैं, ये जितने भी क्वेश्चन दिख रहे हैं इन सबका कॉम्बिनेशन पजल टेस्ट के अंदर आता है। Venn diagram highly important, syllogisms, इसमें से यार एक टॉपिक रह गया सिलोजिज्म्स, उसके भी मैं पीडीएफ आपके पास डाल दूंगा, लिख लो यहाँ पे। सिलोजिज्म्स एक टॉपिक है जो यहाँ पे मिस लग रहा है मेरे को, सिलोजिज्म्स और वेन डायग्राम्स ऑलमोस्ट मिलते जुलते हैं, इसके भी टॉपिक मैं आपके पास अपलोड कर दूंगा। Cube and dices very very important, और मेजॉरिटी स्टूडेंट्स इसको छोड़ के आते हैं, डर होता है, फोबिया होता है यार क्यूब्स एंड डाइसेस के क्वेश्चन होंगे या नहीं होंगे, बट मैं आपके पास जो क्वेश्चन लेके आया हूं बेसिक, मॉडरेट, हार्ड, सारे तरह के क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे, आप बस प्रैक्टिस कर जाओ। अगर अभी हार्ड क्वेश्चन प्रैक्टिस कर जाओगे तो CUET के जो क्वेश्चन है हलवा लगेंगे, हलवा ऐसे हो रहे होंगे आपके सॉल्व।
लास्ट में नॉन वर्बल रीजनिंग, ये भी एक पोर्शन होता है Logical Reasoning का, इंपॉर्टेंट पार्ट है। ये 16-17 चैप्टर्स, अब मैंने 17 चैप्टर टोटल आपको बता दिए। ये 16-17 चैप्टर्स के लिए मैंने आपके लिए क्या किया है, ये देखो यार, ये सरप्राइज अब मैं रिवील करने जा रहा हूं। सबसे पहले एनालॉजीज, आपके पास प्रैक्टिस एमसीक्यूज में 100 लेके आ गया हूं एनालॉजीज के। फिर बात करते हैं क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन के ए टू जेड आपके पास एमसीक्यूज यहां पे मैं लेके आ गया हूं। सीरीज के बहुत बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन मैं लेके आ गया हूं, चाहे वो नंबर सीरीज हो, अल्फाबेटिकल सीरीज हो, अल्फा न्यूमेरिक सीरीज हो, जिसमें अल्फाबेट और नंबर का दोनों का कॉम्बिनेशन होता है, वो सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज। अब मैं आपको बताता हूं, इन एमसीक्यूज में सिर्फ आपको करेक्ट ऑप्शन नहीं दिखेगा, आपको यह भी दिखेगा इस करेक्ट ऑप्शन में मान लो 51 आंसर है, आंसर क्यों है। आप सभी स्टूडेंट्स के लिए करेक्ट सोल्यूशन के साथ साथ आप सभी स्टूडेंट्स को इसमें एक्सप्लेनेशन भी मिल जाएगी, एक्सप्लेनेशन पीडीएफ में मिल जाएगी आपको। पीडीएफ कैसे डाउनलोड करनी है 2 मिनट में बता रहा हूं, मैं पूरे के पूरे एक बार सिलेबस कवर कर लेता हूं। फिर आपके पास कोडिंग डिकोडिंग के लाजवाब क्वेश्चंस ऑलरेडी मैं पीडीएफ में अपलोड कर चुका हूं, इसमें बेसिक, मॉडरेट, डिफिकल्ट क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। अल्फाबेट सीरीज एंड जंबलिंग मैं आपको बताता हूं, इसके अलावा आपको कुछ नहीं करना। इसके अलावा अगर किसी रिसोर्स पे जाओगे दोबारा पैर पे कुल्हाड़ी मारने वाली बात है, बस इसको कर जाओ, मोर देन इनफ है, आपका काम डन हो जाएगा। आगे मूव ऑन करें, मैथमेटिकल ऑपरेशन जिसमें plus stands for divide, divide stands for minus, ये मैथमेटिकल ऑपरेशन होते हैं, ये कोडिंग डिकोडिंग से मिलते जुलते क्वेश्चंस हैं, इनके कुछ क्वेश्चंस बढ़िया मैं आपके पास लेके आ गया हूं। डायरेक्शन सेंस, डायरेक्शन के क्वेश्चन लेके आ गया हूं, इसकी ना ही सिर्फ क्वेश्चंस, आपके पास थ्योरी भी लेके आया हूं, आपको बहुत हेल्प होगी इस पीडीएफ के थ्रू। इसको डाउनलोड करना सिखा रहा हूं अभी कैसे करते हैं। ब्लड रिलेशंस बताया अभी, कौन किसका मामा कौन किसका भांजा, ये सारे टॉपिक देख रहे हो, ये सारे के सारे topics. Insert the missing character, NTA के फेवरेट क्वेश्चन है ये, सिर्फ CUET नहीं, जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम है जो रीजनिंग एंटेल करते हैं। आपको पता है जेई के अंदर भी ऐसे ऐसे एनटीए क्वेश्चन दे रहा होता है जिसमें आपके पास एक फिगर बना दी, अब ये बताओ मिसिंग फिगर बताओ इसके अंदर क्या है, तो इसमें पैटर्न रिकॉग्नाइज करना आपका काम होता है, घबराओ मत, इसके सोल्यूशंस आपको इसके पीछे मिल जाएंगे। फिर आपके पास रैंकिंग टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, रैंक्स निकालनी है, ये अगर फिफ्थ नंबर पे स्टार्टिंग से लास्ट में इसकी रैंक क्या होगी, टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स क्या है, इसके बेसिस पे क्वेश्चन होते हैं। टॉलनेस ग्रेटनेस की वजह से, मतलब यहाँ पे टॉल, कौन कितना टॉल है, कौन कितना हैवी है, कौन कितना शॉर्ट है, कौन कितना थिन है, इन सब के बेसिस पे यहाँ पे आपके पास रैंकिंग के क्वेश्चंस आ रहे होते हैं। सिटिंग अरेंजमेंट के दो पोर्शन होते हैं, एक लीनियर और एक सर्कुलर, इसके क्वेश्चन मैं आपके पास लेके आ गया हूं। आपको करना क्या है, ये सारे देख सकते हो यार, ये टॉपिक्स आपके लिए बना रखे हैं, ये टॉपिक्स आपको कैसे डाउनलोड करना है अब मैं वो बताने जा रहा हूं। नॉन वर्बल रीजनिंग हमारा लास्ट टॉपिक होने वाला है, और सिलोजिज्म्स लिख लो। इसके बाद मैं आपके पास सिलोजिज्म्स का भी एक पीडीएफ अपलोड कर दूंगा जैसे ये वीडियो खत्म होगी। अब मैं आपको डाउनलोड करना सिखा रहा हूं इन क्वेश्चंस को, ये 100 MCQs of each and every topic लिख लो, ईच टॉपिक के मैं 100 एमसीक्यूज दे रहा हूं। मैं वो नहीं कर रहा कि भाई ये 16 या 17 टॉपिक उठाए इन सबके जंबल्ड क्वेश्चंस आपको दे दिए, उस सब की प्रैक्टिस तो रात को 9 पीएम इस यूट्यूब चैनल पे आपके पास होती है, जिसमें हम हर रोज CUET का मॉक टेस्ट दे रहे होते हैं जनरल टेस्ट का, जिसमें लैंग्वेज के, जिसमें आपके पास जीके के क्वेश्चन आ रहे होते हैं। ये 100 एमसीक्यूज आपके पास हर एक टॉपिक है, मतलब अगर मैंने 17 टॉपिक्स दिए हैं तो अप्रोक्सीमेटली आपके पास यहाँ पे कितने हो गए भाई, 1700 प्लस क्वेश्चंस मैं आपके पास लेके आया हूं एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट। इनको कर जाओ, आपका CUET का बेड़ा पार है, ये मेरा प्रॉमिस है। CUET पार है और हमें दिल्ली यूनिवर्सिटी नॉर्थ कैंपस में जाने से कोई रोक नहीं सकता। आपको करना क्या है, मैं डाउनलोड कैसे करना है वो सिखा देता हूं। अब आपको क्या करना है, कमेंट सेक्शन में जाना है, ये दिख रहा है एक झलक डेमो कोर्स, यहां पे मैंने एक रुपया भी यहां पे पे करने की आपको जरूरत नहीं है। ये एक रुपए का कोर्स इसलिए लॉन्च कर रखा है क्योंकि यार आपको लर्न करो एप्लीकेशन में ये जितनी भी पीडीएफ्स हैं फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करवाई जा रही है। तो आप क्या कर सकते हो, या तो एक रुपया स्पेंड कर लो, गेट दिस कोर्स पे क्लिक करना, एक रुपया भरना और लर्न करो एप्लीकेशन डाउनलोड करना। कमेंट सेक्शन में उसका लिंक मैं डाल दूंगा। जैसे ही आप डाउनलोड करोगे, ये देखो यहाँ पे कंटेंट सेक्शन में जाना, कंटेंट सेक्शन में जैसे ही जाओगे सबसे ऊपर एक फोल्डर दिख जाएगा। ये देखो सबसे ऊपर यहाँ पे फोल्डर आपको दिख जाएगा टॉप CUET रीजनिंग एमसीक्यूज। ये आपको कहां मिलने वाला है, लर्न करो एप्लीकेशन में लिख लो, लर्न करो, लर्न करो live learning app. Comment section में इसका मैं लिंक डाल देता हूं, लर्न करो लाइव लर्निंग ऐप के ऊपर, लाइव ऐप के ऊपर आपके पास ये टॉप CUET रीजनिंग के एमसीक्यूज मिल जाएंगे, टॉप CUET इंग्लिश लैंग्वेज के एमसीक्यूज मिल जाएंगे। ये इंग्लिश लैंग्वेज के एमसीक्यूज हमने ऑलरेडी पिछले वीडियो में लॉन्च करे थे, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने उसका फायदा उठाया। अब आपका टाइम आ चुका है रीजनिंग के भी आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना शुरू करो। और बहुत कुछ फायदा मिलता है इसके अंदर। आप जैसे इसके अंदर जाओगे आपके पास सारे के सारे पीडीएफ तो अवेलेबल करवाई गए हैं चैप्टर वाइज, उनके सॉल्यूशंस आपको इन पीडीएफ के अंदर मिल जाएंगे। जैसे आप ध्यान से देखो, एनालॉजी हो गया, क्लासिफिकेशन सीरीज, जो मैंने अभी आपको पूरा सिलेबस बताया वो इसके अंदर इंक्लूड करा हुआ है। कमेंट सेक्शन में लिंक है, जल्दी से जाओ, इस बेनिफिट को अवेल करो और कमेंट करके जरूर बताना क्या ये पीडीएफ्स आपको हेल्प कर रही हैं। कमेंट करके बताना नेक्स्ट आपको क्या हेल्प चाहिए CUET के अंदर। तुम्हारा भाई तुम्हारे साथ है, मैं और मेरी पूरी टीम जान लगा देंगे यार आपके लिए बेस्ट रिसोर्सेज इकट्ठा करने में। जल्दी मिलते हैं, take care everyone, all the very best.